नमस्कार, मेरा नाम है शरद शर्मा और आप देख रहे हैं NAMASTE RAJASTHAN NEWS। अभी की एक बड़ी खबर जो निकल के सामने आ रही है, लद्दाख में एलएसी पर हिंसक झड़प में भारत के 20 जवान शहीद, चीन के 43 सैनिक हताहत हुए हैं। चीन के साथ हुई झड़प में भारत के 20 सैनिक शहीद हुए हैं। इससे पहले मंगलवार को दोपहर में एक अफसर और दो जवान के शहीद होने की जानकारी सामने आई थी, लेकिन अब सूत्रों के मुताबिक झड़प में भारत के 20 सैनिक जो हैं वो शहीद हुए हैं। एलएसी पर सोमवार को चीन के साथ हुई झड़प में भारत के 20 सैनिक शहीद हुए हैं। इससे पहले मंगलवार को दोपहर में एक अफसर और दो जवानों की शहीद होने की जानकारी सामने आई थी, लेकिन न्यूज एजेंसी ANI के सरकारी सूत्रों के हवाले से बताया गया है कि झड़प में 20 भारतीय सैनिक जो हैं वो शहीद हुए हैं। बताया जा रहा है कि ये संख्या बढ़ सकती है। इस घटना में चीनी सेना के 43 सैनिक हताहत हुए हैं, इसमें से कुछ की मौत हो गई है और कुछ जख्मी हुए हैं। बता दें, सोमवार रात जो है इस बारे की जो इसकी जो है पूरी घटना की जो है जानकारी सामने आई थी। ये घटना तब हुई थी जब सोमवार रात को गलवान घाटी के पास दोनों देशों के बीच बातचीत के बाद सब कुछ सामान्य होने की स्थिति आगे बढ़ रही थी। इस पूरी घटना पर भारतीय सेना ने बयान जारी किया है। सेना ने कहा है कि 15 जून की रात को गलवान घाटी इलाके में हिंसक झड़प हुई थी। इस घटना में 20 सैनिक जो है भारत के शहीद हुए हैं। चीनी सीमा, सीमा के इलाकों में जो है वो अलर्ट जारी कर दिया गया। चीनी, चीन और भारतीय सेना के बीच हुई तनातनी के चलते हिमाचल प्रदेश से सटी चीनी सीमा के इलाकों में अलर्ट किया गया है। अलर्ट के साथ ही हिमाचल पुलिस ने सूबे की सभी खुफिया एजेंसियों को सतर्क किया है। राज्य के जिला किन्नौर और लाहौल स्पीति में रह रहे लोगों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एडवाइजरी भी जारी कर दी गई है। हिमाचल के दो जिलों किन्नौर और लाहौल की स्थिति के साथ चीन की सीमा जो है लगती है। इससे पहले इस घटना पर विदेश मंत्रालय ने बयान जारी किया था। विदेश मंत्रालय ने कहा था कि भारत ने हमेशा एलएसी का सम्मान किया है और चीन को भी ऐसा करना चाहिए। मंत्रालय ने बयान जारी किया है और यह भी कहा है कि भारत ने हमेशा एलएसी के सम्मान किया है और चीन को भी इसकी पालना करनी चाहिए। मंत्रालय ने कहा है कि एलएसी पर कल जो हुआ उससे बचा जा सकता था, दोनों देशों में नुकसान उठाना पड़ा है। एलएसी पर हुई इस झड़प के बाद दिल्ली में बैठकों का दौर भी शुरू हो गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की chief of defence staff general Bipin Rawat और सेना प्रमुख जनरल एम एन एम नरवणे के साथ बैठक हुई। वहीं राजनाथ सिंह ने इस मामले की जानकारी प्रधानमंत्री मोदी को फ़ोन पर दी। तो वहीं विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पीएम आवास जाकर प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की। भारतीय सेना ने क्या कहा ये भी बता देते हैं आपको। मंगलवार को दोपहर में भारतीय सेना की ओर से जारी किए गए आधारिक आधिकारिक बयान में कहा गया कि गलवान घाटी में सोमवार की रात को डी एस्केलेशन की प्रक्रिया के दौरान भारत और चीन के सैनिकों के बीच हिंसक झड़प हुई। इस दौरान भारतीय सेना के एक सर और दो जवान जो है शहीद हो गए। चीन ने क्या कहा है ये बता देते हैं आपको। इस घटना के बाद चीन, चीनी विदेश मंत्रालय की का आधिकारिक बयान जो है वो सामने आया है। बीजिंग ने उल्टे भारत पर घुसपैठ करने का आरोप लगाया है। अंतर्राष्ट्रीय समाचार एजेंसी एफएफपी के मुताबिक बीजिंग का आरोप है कि भारतीय सैनिकों ने बॉर्डर क्रॉस करने की जो है वो कोशिश करी और अंतर्राष्ट्रीय समाचार एजेंसी ने इसकी बात की जो है बात कही है। चीनी विदेश जो है वो मंत्रालय की ओर से कहा गया कि भारत ने ऐसी स्थिति में एक तरफा कार्रवाई ना करे, ये भी उनसे जो है कहा गया है। खबरों का सिलसिला यूँ जारी रहेगा, आप देखते रहिए NAMASTE RAJASTHAN NEWS। हमारे इस वीडियो को ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल NAMASTE RAJASTHAN NEWS को सब्सक्राइब करना ना भूले। जय हिंद, जय भारत, NAMASTE RAJASTHAN।